Santanu, welcome to Santanu birds care shorts. Friends, आज हम लोग डिस्कस करेंगे विंटर में विटामिन सी की सख्त ज़रूरत है इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने के लिए या ग्रो करने के लिए। हम लोग इसको वेजिटेबल्स के माध्यम से या एक फूड जो प्रोवाइड करें उसमें भी विटामिन सी होता है, नींबू में विटामिन सी होता है या ब्रोकोली में विटामिन, ऐसे बहुत सारे तरह तरह के सब्जी में हम लोगों को विटामिन सी का सोर्स मिलता है जो नेचुरल है। अगर आप विटामिन सी को नेचुरल तरीके से यूज़ कर रहे हो तो सप्लीमेंट की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस टाइम पे इम्यून सिस्टम को, ये इम्यूनिटी को जितना हम लोग स्टेबल रख पाएंगे, आपका बर्ड्स सुस्त उतना प्रॉब्लम मतलब प्रॉब्लम में कम पड़ेगा, चाहे वो सर्दी जुकाम हो चाहे वो कुछ भी हो। इम्यूनिटी, शरीर का जो इम्यून सिस्टम है वो अगर कोई भी एनिमल का, हम लोगों को भी ले लीजिए, वो अगर स्टेबल है, एक मतलब जिसको उसको होना चाहिए जिस लेवल पे उस लेवल मेंटेन हो, तो शरीर अच्छा खासा चलने लगते हैं। नहीं तो ये सर्दी जुकाम ये सारे चीज़ पे आपको प्रॉब्लम हो जाएगा। होम्योपैथिकली मैं एक बात बोलना चाहूँगा, कुछ मेडिसिन का मैं इधर नाम लूँगा जिसमें आपको भरपूर मात्रा में विटामिन सी का सोर्स मिलेगा, जैसे एविना सटाइवा मादर जो एक ओट्स से बनता है, अल्फा अल्फा मादर, अश्वगंधा मादर, इचिनेशिया मादर, ये सारे मेडिसिन में बहुत बढ़िया सोर्स होता है विटामिन सी का। और भी विटामिन है, लेकिन आज का टॉपिक विटामिन सी है। ये अगर हम दे रहे हैं तो शरीर का जो इम्यूनिटी है वो बहुत ही स्टेबल बन जाएगा। और आपका देखिएगा बर्ड्स ये थोड़ा सा हवा का बदल हो जाने से या मान लीजिए अचानक से ठंडा बढ़ जाते हैं या अचानक से ठंडा एक दिन गिर जाते हैं, ये जो फ्लैक्चुएशन होने लगते हैं इसमें भी स्टेबल रहता है। तो इसीलिए विटामिन सी को ज़रूर कोई भी सीज़न में आपको अपनाना पड़ेगा। लेकिन विंटर में सर्दी जुकाम से, क्योंकि सर्दी एक बार लग जाता है वो जम जाता है तो सांस लेने में प्रॉब्लम होता है, यहाँ तक कि बर्ड्स खाना पीना भी कम हो जाता है और मर भी सकते हैं। तो ये सारे चीज़ ना हो तो इसीलिए इम्यून सिस्टम को स्टेबल करिए, नेचुरल सोर्स के माध्यम से हो या होम्योपैथिकली हो। एलोपैथिक में भी बहुत सारे सोर्स है, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा नेचुरल कीजिए। नींबू पानी के साथ काला नमक थोड़ा सा, जिसको हम लोग बंगाली में मीट नून या संदूक नून बोलते हैं, उसको थोड़ा सा मिकदार में आप प्रोवाइड कर सकते हो। इसमें डाइजेशन में भी इम्प्रूव होगा, उसके साथ साथ नेचुरल इम्यूनिटी मतलब विटामिन सी शरीर में जाएगा। और नहीं तो होम्योपैथिकली जो जो मेडिसिन का नाम लिया उसको आपको पानी के माध्यम से आप यूज़ कीजिए हर रोज़, अभी एक महीना डेढ़ महीना यूज़ कर सकते हो। इसमें आपका ज़बरदस्त इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रांग होगा और रोग प्रॉब्लम से बचा रहेगा आपका बर्ड। तो चलिए रखता हूँ आज इतना ही, नमस्कार।